बहुत कम ऐसी एनर्जी की सोर्सेज होती हैं जिनका कनेक्शन सोलर से या तो बिल्कुल नहीं है या कम है। इसका थोड़ा सा कनेक्शन तो ज़रूर है, लेकिन इसका Tidal Energy की बात कर रहा हूँ, इसका कनेक्शन ज़्यादा जो है वो चांद से है बजाय इसके सूरज के। अब आपको पता ही है कि चांद और ज़मीन में तो बहुत पुरानी रोमांस है, बल्कि चांद तो टुकड़ा ही ज़मीन का था, था पहले, वहाँ से निकल के गया है। तो इस वजह से अभी तक के वो अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर है, इसी वजह से उसका अर्थ मून कहते हैं। तो वो मून के अतराफ़ ही वो घूमता रहता है, ज़मीन के अतराफ़ ही वो चांद घूमता रहता है। तो इसका मतलब एक ग्रेविटेशनल इनके दरमियान पुल है। वो ग्रेविटेशनल पुल की वजह से चूँकि कि पाकिस्तान ये ज़मीन का you know जितने सत्तर फ़ीसद इलाका जो है वो पानी में है, तो वो जो कशिश सकल जो जिसे कहते हैं ना ग्रेविटेशनल फोर्स, वो इस पानी को फिर खींचती रहती है। अब वो फेज़ ऑफ हो गया तो वो वापस चला जाता है। तो जैसे घूम जैसे घूमी ना दुनिया, उस हिसाब से वो और चांद का जैसे उस चक्कर चला, तो इनका ये जो एक दूसरे के जो ग्रेविटेशनल पुल है उसकी वजह से पानी ऊपर नीचे समंदर में आना जाना शुरू हो जाता है, जिसको हम लोग जवार भाटा कहते हैं। वही टाइडल वेव जो है, Tidal Energy जो है वो जवार भाटे से ही इंक्लूडेड है। वह एक और भी चीज़ है उसकी जो कि वेव से रिलेटेड है, वो मैं बात नहीं कर रहा। वो वेव, टाइडल वेव्स भी होती हैं ऐसी जिनसे एनर्जी लोग निकालते हैं। आयरलैंड में एक प्लांट अभी लगने वाला है जिसके उसमें से निकालेंगे, लेकिन वो बहुत छोटी सी चीज़ है जिसको मैंने कंसीडर इस वक्त नहीं किया। ये मैं टाइड की बात कर रहा हूँ जहाँ पे पानी एकदम से बढ़ गया और पानी फिर एकदम से कम हो गया। ये मून के, ज़मीन और चांद के अट्रैक्शन की वजह से ये सब कुछ होता है। तो उसको देखेंगे कि उसमें क्या होता है। ये बहुत पुरानी किस्म की एनर्जी है, ये हम लोग कोई नई चीज़ नहीं है। जो भी पहले जितने भी किश्तीरान थे, जितने भी लोग समंदर से मुताल्लिक़ थे, करीब थे, उनको पता था कि पानी ऊपर नीचे होता रहता है, तो उसका वो एडवांटेज भी लेते थे। एडवांटेज क्या हुआ कि वो जब पानी ऊपर हुआ तो भर लिया किसी चीज़ के अंदर और गेट बंद कर दिए। जब पानी नीचे चला गया तो पानी वहीं ट्रैप हो गया। अब वहाँ से आप नीचे से आ, कुछ ऐसी चीज़ बना लें कि वो चरखा चला लें और उससे जो काम निकालना है वो काम निकाल लें। और फिर वो जब पानी ख़त्म हो गया तो ख़त्म हो गया, फिर दूसरे दिन का इंतज़ार करें, फिर वो टाइड आती है। तो टाइड तो चौबीस घंटे में दो मरतबा आती है ना, तो वो दो मरतबा पानी पूरा पूरी तरीके से भर के उसको एनर्जी का इस्तेमाल हो, हो सकता है। तो ये इस किस्म का काम काफ़ी अरसे, जैसे लिखा हुआ है seven hundred and eighty seven A D से इस किस्म का काम चलता चला आ रहा है। अब उस काम को इस सूरत में लेना कि उससे फिर बिजली बनाई जा सके, वो वो कहानी है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ इस वक्त।
तो ये इसके ओरिजिन है वो तो मैंने आपको बता दिया कि जो जो gravitational attraction between moon and earth, तो दैट्स द मेन पॉइंट. लेकिन इसकी कई कई जगह ऐसी होती हैं, वो अगेन जियोग्राफी पे डिपेंड करता है पूरा का पूरा। तो कई जगह ऐसी होती हैं जहाँ पे वो बड़ा ज़्यादा ऊपर नहीं होता, एक दो फीट ऊपर हो गया, लेकिन बाज़ जगह ऐसी होती हैं जैसे अट्ठारह से बीस फीट तक के, अट्ठारह से बीस फुट। एक कनाडा में एक जगह है जहाँ पे एक दरिया है जो सुबह इस तरफ जाता है और शाम को उस तरफ जाता है। <laughs> सेंट मार्क रिवर कहते हैं उसे, मैंने देखा खुद उसको। वो अजीब, बड़ी अजीब सी बात है ना कि सुबह इधर गया और शाम को उल्टा दरिया करना शुरू हो गया। उसकी वजह सिर्फ ये टाइड है, बीस बीस फीट पच्चीस पच्चीस फीट टाइट होती है, तो इसका मतलब समंदर से पानी आया तो वो दरिया ऊपर चलना शुरू हो गया। अब जब जब टाइड नीचे हुआ, पानी पीछे रिसीड हुआ, तो जो है वो नीचे आना शुरू हो गया। तो इससे बहुत सारी मज़े की चीज़ें कर सकते हैं आप, ट्रांसपोर्टेशन कर सकते हैं। जब टाइड आने लगा तो आपने इधर से एक उसको किश्ती में बिठा के सामान वामान रखा और सामान ऊपर पहुंच गया, ठीक है, वहाँ उतार लिया सामान। जब टाइड नीचे जाने लगा तो किश्ती वहाँ से छोड़ दी, किश्ती खुद ब खुद पहुँच गई। तो एनर्जी <laughs> लगाने की ज़रूरत ही नहीं, कोई इंजन नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। तो वो ऐसी चीज़ें लोग करते रहते थे पहले भी, लकड़ी वकड़ी का जो काफ़ी काम होता था इस सिलसिले में। तो लेकिन हम जो करेंगे, हम अब से इससे बिजली बनाने की कोशिश करेंगे कि बिजली कैसे बनती है। अब ये भी बताते चलूँ कि ये हैं तो सही एक दो प्लांट, लेकिन बहुत ही एक्सपेरिमेंटल प्लांट है। इसमें ऐसी नहीं है कि कोई ज़्यादा मिकदार में बिजली इससे बनी है, बनी बन रही है या बनती रहेगी या सप्लाई हो रही है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन लेकिन प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट ज़रूर है कि ये ऐसा हो सकता है। अब ये देखें, ये ऊपर वाली तस्वीर देखें, ये बे ऑफ फंडी कहते हैं, यूएस और कैनेडियन कनाडा के बॉर्डर में। मैं यहाँ पे मैं अब दिन में जाए ना, ये जैसे हम लोग टहल लेते नीचे, ये आप समंदर के बीच में है, ये बिल्कुल ऐसे ही खाली सतह है, आप जाके घूमते रहे वहाँ पे, सीपियाँ ढूंढें, जो कोई ढूंढना है वो सब कोई ढूंढ सकते हैं। अब शाम हुई तो सब भागना शुरू करते हैं, क्योंकि फिर वो पानी आहिस्ता आहिस्ता, वो एकदम से नहीं आता, आहिस्ता आहिस्ता आता है, तो सबको पता होता है कि भाई अब यहाँ से चला जाना चाहिए। और वो बीस फीट पानी फिर खड़ा हो गया उसके बाद, फिर सुबह हुई, फिर पानी वापस, फिर अंदर। तो जो नीचे वाली तस्वीर है ये इसी प्रोसेस के ऊपर बनाया है इन्होंने, एक एक्सपेरिमेंटल स्टेशन जो एनापोलिस एनापोलिस मैरीलैंड में है, जो ईस्ट कोस्ट पे है यूनाइटेड स्टेट्स के। वहाँ पे भी काफ़ी बड़ा जवार भाटा आता रहता है, अट्ठारह फीट का, जैसे मैंने पहले बताया, यहाँ पे आता है। तो उन्होंने एक ट्वेंटी मेगावाट का सिस्टम लगाया है जो वहाँ पे बिजली बनाता रहता है। और इसके अलावा भी दो तीन जगह और उन्होंने अभी शुरू की हैं ऐसी कहानियाँ कि वहाँ पे बनाएं, कम अज़ कम लोकली तो सपोर्ट करें उनको। अब इसमें ये देखें, ये राइट हैंड साइड पे जो है वो उनका रिजर्वायर है, लेफ़्ट हैंड साइड पे समंदर है। जब जब पानी आगे बढ़ना शुरू हो गया, उन्होंने दरवाजे खोल दिए, सारा पानी लेफ़्ट साइड से राइट हैंड साइड पे चला गया और बिल्कुल भर गया, ठीक है। जब भर गया उसको उन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया। अब जब वो पानी चला गया तो फिर वो राइट हैंड साइड वाला पानी उन्होंने छोड़ा टरबाइन के थ्रू।
वो फिर बाद में तो ये बिल्कुल हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट की तरह बन गया ना, वो जैसे रॉबर्ट मोसेस पावर प्लांट का मैंने आपको बताया था, उसमें भी बिल्कुल यही है, बिल्कुल पीछे एक बहुत बड़ा रिजर्वायर है पानी का, उसमें से पानी निकल के आता है और पा, पा, पानी चला जाता है। तो अब ये है कि अब उसको डिज़ाइन इस तरह करना पड़ता है कि ये नहीं हो कि वो जी पानी आया तो उसके इंतज़ार में बैठे हैं, पानी जब भर गया तो फिर बिजली बने बनेगी। तो इस तरह अगर वो दो तीन रिजर्वायर इस तरह से बना लिए जाए ना कि वो अगर पानी आया तो सबको भर लिया, फिर पानी चला गया तो एक छोड़ दिया, दूसरा छोड़ गया, तीसरे छोड़ने से पहले पानी दोबारा आ जाता है तो फिर भर जाता है, तो वो कंटिन्यूसली वो इलेक्ट्रिसिटी इसकी प्रोडक्शन शुरू हो जाती है। तो बड़ी बहुत ही फीजिबल है। और इसका आप अगर ये वो देखें ड्राइंग, तो नीचे वाली बिल्कुल नीचे जो नज़र आ रहा है ना, वो लेफ़्ट से पानी अंदर आएगा, राइट हैंड पे समंदर है, लेफ़्ट पे रिजर्वायर है, वहाँ से पानी अंदर आ गया, फिर नीचे जो टरबाइन है उससे चला के फिर उसकी बिजली बन गई, और फिर ये काम दोबारा इसी तरह साइक्लिक शुरू होता रहता है। और इतना गारंटीड है ना, ये तो चांद तो बढ़ना घटना तो ये तो बिल्कुल रेगुलर सी बात है कि इसमें वो नहीं हो सकती। तो बिल्कुल नॉन पोल्यूटिंग है ये भी, आ, बिल्कुल प्रिडिक्टेबल है, जैसे मैंने बताया। ये तो लोगों के पास हर दिन के जवार बाटे के नंबर टाइमिंग आ जाते हैं। पाकिस्तान में भी जो अगर साहिल पे जो लोग रहते हैं ना, स्पेशली नेवी वाले, उनके पास सारी ये डिटेल मौजूद है कि आज हाई टाइड कितने बजे है, लो टाइड कितने बजे, तो इस हिसाब से वो अपना जो कुछ काम उन्हें करना पड़ता है वो करते रहते हैं। तो अब बाकी जो वो है टेक्नोलॉजी, वो बिल्कुल बहुत ही डेवलप टेक्नोलॉजी है, वो कोई ऐसी नई टेक्नोलॉजी उसमें नहीं है, क्योंकि हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट्स तो काफ़ी अरसे से चलते चले आ रहे हैं, तो वही टेक्नोलॉजी उसमें थोड़ा सा ये है कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक ज़्यादातर जो है वो मीठे पानी से बनता है, ये जो है वो समंदर के पानी से बनता है, तो उसकी वजह से इनके टरबाइन में थोड़े से फ़र्क होता है कि वो जो करोजन जो होता है उसका इशू होता है, तो उसके लिए मटीरियल जो है वो ज़रा स्पेशल डिज़ाइन करना पड़ता है। आ, लेकिन अभी भी यह है कि जितने भी टेक्नोलॉजी है उसकी फीजिबिलिटी, फीजिबल तो पता नहीं है कि नहीं, बहरहाल एक्सपेरिमेंटली प्रूवन है, इकोनॉमिकल फीजिबिलिटी उसकी अभी तक के वो चल रही है कि वो आया चलती रहेगी कि नहीं चलती रहेगी।